What's up guys, welcome to Filmy Chatore. और आज के वीडियो में हम आपको एक्सप्लेन करने वाले हैं Loki का एपिसोड नंबर 4। और इससे पहले हम आपको इसके तीनों एपिसोड डिटेल में एक्सप्लेन कर चुके हैं। अगर आपने उन्हें अभी तक नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए आपका टाइम आगे ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का एक्सप्लेनेशन वीडियो। एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें सिल्वी दिखाई जाती है जो कि अभी छोटी है, और तभी वहाँ पे टीवीए टीम आ जाती है जिसमें जज रेवोना भी होती है। मीन से हमें पास दिखाया जाता है जब जज भी टीवीए के बाकी मेंबर्स की तरह ही काम करती थी। वो टाइम डोर के थ्रू सिल्वी को टीवीए में ले आती है और वो लोग सिल्वी को वहाँ पे मारने वाले होते हैं, और सिल्वी रेवोना पे अटैक करती है और उसका टाइम पेड लेके वहाँ से भाग जाती है। अब हमें दिखाया जाता है प्रेजेंट का सीन जहाँ पे जज टीवीए की एक जगह पे आई होती है और यहाँ पे हम Time keepers की हल्की सी झलक देखते हैं। इसके बाद रेवोना जब बाहर आती है तो मोबियस भी उसका बाहर इंतजार कर रहा होता है। रेवोना उसे कहती है कि जब हालात सही होते हैं तो भी Time keepers को जवाब देना बहुत ज्यादा हार्ड होता है और इस वक्त तो हालात बहुत ही ज्यादा खराब है। मोबियस उसे ये भी पूछता है कि हंटर सी ट्वेंटी कहाँ पे है, तो रेवोना उसे बता देती है कि हंटर सी ट्वेंटी अब मर चुकी है because Sylvie ने उसके दिमाग के साथ छेड़छाड़ की थी, उसके बाद हालात बिगड़ते गए। और मोबियस से ये भी कहती है कि हमें जल्द से जल्द किसी भी कीमत पे उन दोनों लॉकीज को ढूंढना होगा। और इसके बाद हमें दिखाया जाता है लेमेंटिस वन का सीन और सिल्वी एक पत्थर पे बैठी होती है, Loki भी उसके पास आके बैठ जाता है और फिर सिल्वी Loki से ये बात पूछती है कि क्या Loki होने का मतलब हारना होता है, क्योंकि गाइस दी एवेंजर्स में आपने देखा था कि Loki हार गया था और इन्फिनिटी वॉर में भी वो हार गया, मतलब कि वो बुरा करने गया तो भी उसे हार ही मिली और वो अच्छा करने गया तो भी उसे हार ही मिली। और गाइस डेफिनेटली सिल्वी भी बहुत बार हारी है अपनी लाइफ में। तो सिल्वी Loki से इसीलिए पूछती है कि क्या Loki होने का मतलब हार है। और इसके बाद ओ my God Loki क्या जवाब देता है। Loki कहता है कि इसका मतलब ये नहीं है, हम माना कि हम हारते हैं और कभी कभार तो बहुत ही बुरी तरीके से हारते हैं, बट हम मरते कभी नहीं है। और गाइस ये चीज तो आपने भी नोटिस की होगी कि हमारा Loki न जाने कितनी बार मर चुका है, बट वो कहीं ना कहीं से कैसे ना कैसे करके निकल के आ ही जाता है वापस। मतलब कि गाइस देखिए इन दोनों के बीच में बस एक छोटी सी कन्वर्सेशन होती है, लेकिन इसका मीनिंग बहुत ही बड़ा निकलता है जो कि मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। और अब टीवीए भी दोनों लॉकीज को ढूंढने की अपनी पूरी ट्राई कर रही है और उन्हें उनकी लोकेशन नहीं मिल पा रही है। और यहाँ पे लेमेंटिस वन में भी सब कुछ तबाह होने वाला है और Loki और सिल्वी मरने वाले हैं, बट तभी सिल्वी Loki का हाथ पकड़ लेती है। और अब एक पोस्ट एपोकैलिप्टिक वर्ल्ड में होने के बावजूद टीवीए को उनकी लोकेशन मिल जाती है because एक बहुत ही अजीब सी ब्रांच बन रही होती है जो कि टीवीए की हिस्ट्री में अभी तक कभी नहीं बनी है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि Loki और सिल्वी को एक दूसरे से अट्रैक्शन हो गया है और बिल्कुल एंड मोमेंट में टीवीए उनको बचा लेती है और फाइनली अब टीवीए उन दोनों को बंदी बना लेती है। फिर मोबियस Loki को टाइम डोर के थ्रू कहीं भी फेंकने वाला होता है और वो मोबियस से कहता है कि टीवीए तुमसे झूठ बोल रहा है। और ये सब सुनने के बाद मोबियस गार्ड्स को ऑर्डर दे देता है Loki को उस टाइम डोर में फेंकने के लिए। और Loki जब टाइम डोर में जाता है तो पहले तो बहुत ही खुश होता है, वो कहता है भाई ये तो एकदम आलीशान जगह है। तभी वहाँ पे सिर्फ आती है और Loki को मार के चली जाती है, हैंस Loki ने उसकी चोटी काटी है, मतलब कि ये पास का सीन है। और Loki कहता है कि इसके बाद मैंने गर्म पानी से नहाया था और दारू पी थी, बट सिर्फ वापस आती है और उसे वापस मार के जाती है। ये देख के Loki समझ जाता है कि वो टाइम लूप में फंस चुका है। अब मोबियस रेवोना के पास जाता है और उससे कहता है कि वो Loki के साथ साथ सिल्वी के केस पे भी इन्वेस्टिगेशन करना चाहता है, बट रेवोना उसे मना कर देती है। और रूम से बाहर निकलती उसे मिलती है हंटर B-15। वो मोबियस से पूछती है कि Loki ने तुम्हें क्या बताया। वो उसे बताता है कि Loki ने कहा टीवी हमसे झूठ बोल रहा है। और फिर से हमें लॉकी का सीन दिखाया जाता है। एज you know की सिर्फ़ उसे बार बार मार के जा रही है बट इस बार जब सिर्फ़ आती है तो लॉकी उससे माफ़ी माँगता है। वो कहता है कि मैं मानता हूँ कि मैंने गलती की है बट मैंने ये सब कुछ अटेंशन के लिए किया था और मुझे डर है कि मैं हमेशा के लिए अकेला ना रह जाऊँ। तभी वहाँ पे मोबियस आ जाता है और वो लॉकी को अपने साथ चलने को कहता है। और जब वो उस टाइम लूप में से बाहर निकलते हैं तो मोबियस उससे वापस से वही क्वेश्चन करने लग जाता है, क्योंकि लॉकी ने कहा होता है कि टीवी तुमसे झूठ बोल रहा है। तो मोबियस उससे यही कहता है कि अपनी बात को पूरा करो। तो लॉकी उसे बताता है कि तुम सारे के सारे वेरिएंट्स हो, इससे पहले भी तुम्हारी एक लाइफ थी, तुम्हें Time keepers ने नहीं बनाया है, बल्कि तुम इससे पहले अर्थ पे रहते थे। और इसी बीच मोबियस उसे ये बताता है कि उन्होंने सिल्वी को मिटा दिया। और अब ये सुन के लॉकी की आँखों में आँसू आ जाते हैं और वो बस रोने वाला होता है। तभी मोबियस उस पर हंसने लग जाता है और वो कहता है कि जरा अपनी शक्ल देखो, तुम सिल्वी को पसंद करते हो और ये बताओ क्या सिल्वी भी तुम्हें पसंद करती है? और उसे बहुत ज्यादा ट्रोल करता है कि देखो तुम खुद ही की वेरिएंट से प्यार कर बैठे हो। और उसे टाइम डोर से वापस से उसी जगह पे फेंक रहा होता है। और जाते जाते लॉकी उसे कहता है कि तुम सभी टीवी वाले झूठे हो और पता है सबसे बड़े झूठे तुम हो, क्योंकि तुम खुद ही से झूठ बोल रहे हो। अब इसके बाद मोबियस और रेवोना साथ में बैठे होते हैं। मोबियस रेवोना से बार बार यही बात कर रहा होता है कि सिल्वी के केस में मैं काम क्यों नहीं कर सकता। तो रेवोना कहती है कि क्योंकि तुम्हारी वजह से वो दूसरा वेरिएंट भागा था। और जब वो हंटर सी ट्वेंटी के बारे में पूछता है कि उसके साथ क्या हुआ था, तो जज इस बारे में भी ठीक से जवाब नहीं देती। फिर मोबियस जज को अपनी बातों में फंसा लेता है और चालाकी से अपने टाइम पैड के साथ जज का टाइम पैड एक्सचेंज कर लेता है। अब हंटर B-15 सिल्वी को टाइम डोर के थ्रू रॉक्सकार्ट के पास लेके जाती है और उसे कहती है कि जब तुम मेरे अंदर थी तब मैंने कुछ फील किया था। और कैसे बात चली एपिसोड नंबर टू की, तो हंटर B-15 यही कह रही है कि जब तुम मेरे अंदर थी तब मैंने कुछ फील किया था। तो सिल्वी उसे भी सब कुछ बताती है कि तुम एक वेरिएंट हो, तुम्हें Time keepers ने किडनैप किया है, ना कि क्रिएट। और इसका प्रूफ देने के लिए सिल्वी उसे वो यादें दिखाती है जब वो अर्थ में थी। और ये सब देखते हुए वो बहुत ज्यादा इमोशनल भी हो रही होती है। अब मोबियस वो टाइम पैड चेक करता है जो कि रेवोना से उसने चुराया था। वो उसमें देखता है कि हंटर सी ट्वेंटी उससे कह रही है कि इससे पहले भी मेरी लाइफ थी, मतलब कि टीवीए में काम करने से पहले भी मेरी एक लाइफ थी। इसके बाद वो सीधा लॉकी के पास पहुंचता है और वो उसे कहता है कि मुझे अब तुम्हारी हर बात पे यकीन है। और इसके बाद जब वो लॉकी को अपने साथ लेके जा रहा होता है तो सामने रेवोना खड़ी होती है और उसे मोबियस के बारे में सब कुछ पता लग जाता है कि उसने मेरा टाइम पैड चुरा लिया और अब ये लॉकी की मदद कर रहा है। तो फिर वो मोबियस को मार देती है और इसके बाद लॉकी बहुत ज्यादा दुखी होता है, लेकिन अब वो कुछ भी नहीं कर सकता था। इसके बाद जज लॉकी और सिल्वी के साथ Time keepers के पास जाती है और लॉकी और सिल्वी Time keepers से बहस करना शुरू कर देते हैं और अब वो लोग लॉकी और सिल्वी को मारने वाले होते हैं, बट तभी पीछे से आ जाती है हंटर B-15 और वो उनके पट्टे खोल देती है। अब इसके बाद वो दोनों टीवीए में तो डेफिनेटली वो अपनी पावर्स का तो यूज नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी वो रेवोना के साथ साथ सारे गार्ड्स को नॉकआउट कर देते हैं और सिल्वी उन Time keepers में से एक का गला काट देती है और उन्हें पता लगता है कि ये Time keepers तो रोबोट्स हैं, मतलब कि Time keepers तो रियलिटी में एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं, इस चीज के पीछे तो कोई और ही है। वैसे गाइस गेस करिए इसके पीछे कौन हो सकता है, कहीं मफिस्टो तो नहीं? मजाक कर रहा हूँ वैसे, बट हो भी सकता है, हू नोस। और इसके बाद लॉकी सिल्वी को कुछ बताने ही वाला होता है, मतलब कि शायद वो सिल्वी को I love you बोलने वाला होता है। मुझे तो यही लग रहा था यार, बोल दे, अब बोलेगा अब बोलेगा, बट पूरे मूड की ऐसी तैसी कर देती है जज रेवोना। वो पीछे से लॉकी को मार देती है, मतलब स्टोरी का जो मेन हीरो है वो गया खत्म। और इसके बाद सिल्वी गुस्से में रेवोना से वो स्टिक ले लेती है और उसे कहती है कि तुम मुझे सब कुछ बताओगी और एपिसोड यहीं पे खत्म। एंड इसके बाद तो गाइस मैं एकदम पागल हो गया था, मतलब कि एक एपिसोड में कितने सारे ट्विस्ट दिखाए यार इन्होंने। और लकीली इसके पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें पता लगता है कि लॉकी मरा नहीं है, बल्कि वो किसी अलग ही जगह पे जा पहुंचा है। और वहाँ पे कई सारे लोग खड़े होते हैं और तीन लोग सबसे आगे खड़े होते हैं। और इसके बाद ये एपिसोड खत्म हो जाता है। और गाइस चार एपिसोड हो चुके हैं खत्म, अब बचते हैं बस दो एपिसोड। और गाइस मुझे लगता है कि फिफ्थ एपिसोड में सब कुछ रिवील हो जाएगा। फिर लास्ट एपिसोड में आप अंदाजा लगा ही सकते हैं कि क्या होने वाला है। जैसे वांडा विजन के लास्ट एपिसोड में एक्शन हुआ, फैल्कन एंड द विंटर सोल्जर के लास्ट एपिसोड में एक्शन हुआ, वैसे Loki के भी लास्ट एपिसोड में आई थिंक सो एक्शन ही होगा। So guys if you enjoy the video then make sure to hit the like button and press the subscribe button if you are new on our channel, and don't forget to share it with your friends, and please comment down if you have any doubt about this video और दिस एपिसोड। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। We'll see you in the next one. Till then enjoy the other videos of Filmy Chatore.
Da Vinci Casa for I take your girl when she come to town, yeah. You got a lot to say when I'm not around. Is that all you got?